तो हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह मैं कंटेंट और लेकर के आया हूँ। जैसा कि आप हमेशा जानते हैं गाइस कि मैं हार्डवेयर सॉफ्टवेयर एमएमसी से रिलेटेड आपके वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो जैसा कि आपने देखा है कि थंबनेल में देखा है कि Redmi 9A और 9C, 9A और 9C के बारे में मैं आज फुल एंडलेस सोल्यूशन देने वाला हूँ लाइट सेक्शन के ऊपर कि कहाँ से कौन सी सप्लाई आती है, किस आईसी से आती है, क्या-क्या वर्क होता है, मैं सारा कुछ एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट दिन तक आप बने रहें, वीडियो को लास्ट दिन तक जरूर देखें। तो गाइज मैं 100% बोल सकता हूँ कि अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो आपको 110% आप इसका सोल्यूशन कर सकते हैं, लाइट सोल्यूशन कर सकते हैं। तो गाइज अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया SmartTelecom को, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे गाइस। तो चलिए फटाफट देर न करते हुए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को जो हम स्टार्ट करते हैं गाइस, <clears throat> पहले मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू और एक अपने मैं, मैंने ही बनाया हुआ है सारा चीज़, तो मैं एक इसके थ्रू पीडीएफ के थ्रू आपको मैं पूरा पहले यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा। उसके बाद क्या-क्या चीज़ चेक करनी होती है मैं वो भी आपको लिख दूंगा। उसके बाद मैं आपको विडमैप में भी और आप यहाँ पे हार्डवेयर सोल्यूशन में भी आपको मैं बताने वाला हूँ कि क्या-क्या कंपोनेंट इस बीच में होते हैं। तो वीडियो में आप ऐसे ही बने रहें और मैं फटाफट पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना है, सारी चीज़ें गाइस मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। तो Redmi 9C 9A light solution, <clears throat> तो जैसा कि आप देख सकते हैं Redmi 9C और 9A में लगा हुआ है। यहाँ पे जो आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे जो आईसी लगी है, यहाँ पे 9 बॉल की आईसी लगी हुई है। जैसे कि आप देख सकते हैं 9 बॉल की आईसी है, A one, A two, A three, B one, B one, B, B three, C one, C C three, यहाँ पे 9 बॉल की आईसी लगी हुई है। तो मैं यहाँ पे फुल एक्सप्लेन करने वाला हूँ क्या क्या चीज़ें आपको करना है, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या ध्यान देना है गाइस, ये हमारा कनेक्टर होता है जिसमें हमारा ग्राफिक्स और लाइट सेक्शन जुड़ा होता है। तो डिस्प्ले कनेक्टर, और यहाँ पे सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपको एक पिन से लेकर के हमारी एलसीडी एनोड की लाइन सही है कि नहीं, कहीं ओपन तो नहीं है। सबसे पहले आपको यही चीज़ ध्यान देना होता है आपके पीसीबी का कनेक्टर, आपके डिस्प्ले का कनेक्टर की कैसा है, वो सही है कि नहीं है, उसका कंडीशन। तो इसकी मैंने जीआर लिखा हुआ है गाइस, तो जीआर आप देख सकते हैं यहाँ पे जीआर है five four four, five five four, इसके अकॉर्डिंग आपका आना चाहिए, थोड़ा बहुत कम हो सकता है, ये आपके मल्टीमीटर के अकॉर्डिंग है। तो अगर इसमें जीआर आ रहा है, रीडिंग आ रहा है, मतलब हमारी एनोड की लाइन सप्लाई सही है। बाकी उसमें क्या वोल्टेज चेक करना है, क्या वोल्टेज नहीं चेक करना है, वो सारी चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन करने वाला हूँ। तो अगर आपका फोन के वाला बैटरी लगा देते हो गाइस, तो यहाँ पे अगर आपका 4 वोल्ट भी आता है, अगर 1 पिन पे 4 वोल्ट आ रहा है तो मतलब हमारी सप्लाई सही है। इनके और इनके बीच में यहाँ से सी थ्री और ये कनेक्टर के जो आप कनेक्टर का पॉइंट देखेंगे, इस तरीके का कनेक्टर होगा, 1 कनेक्टर, 3 कनेक्टर और 4 और 7, ये हमारा लाइट सेक्शन के कनेक्टर है। मैं आपको सारा चीज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो पहले वाले पिन पे हमारा जीआर आना चाहिए 554, और यहाँ पे वोल्टेज अगर आप बैटरी लगाते हो तो आपका 4 वोल्ट यहाँ पे आना चाहिए, अगर ट्रैक सही होगा तो, बिना फोन को ऑन किए आपको यहाँ पे फर्स्ट पिन पे 4 वोल्टेज आना चाहिए। <coughs> दूसरी बात, जो ये 3 और 4 नंबर की पिन है गाइज, ये हमारी है यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी कैथोड की लाइन है, कैथोड वन और कैथोड टू, ये तीन और चार पे आएगा गाइस। उसके बाद मैं बात करता हूँ जो सात नंबर की पिन है वो हमारी C A B C P M W की लाइन है। जैसा कि मैं आपको बता दूं L C D P M W ये हमारी सी ए बी सी की लाइन होती है। बेसिकली मैं आपको बता दूं यहाँ का जो जी आर आना चाहिए वो छः सौ सत्रह आपका जी आर आना चाहिए। तो इतना डीपली नॉलेज और इतना प्रैक्टिकल नॉलेज आपको I think किसी वीडियो में नहीं मिलेगा। आपको डायरेक्ट सोल्यूशन बता दिया जाएगा कि आप यहाँ से जंपर मार दो, ये कर दो, वो कर दो, आपका सारा चीज़ हो जाएगा। बट मैं यहाँ पे सारा एंडलेस सोल्यूशन आपको दे रहा हूँ गाइस। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको फर्स्ट पिन और थ्री पिन और चार और सात पिन, ये जो पिने हैं हमारे कनेक्टर की, ये हमारी काम की है, ये हमारी लाइट सेक्शन का है गाइस। तो लाइट सेक्शन का ये जो पिन है, तो मैं अब आ जाता हूँ, थोड़ी सी आईसी की डिटेलिंग कर देता हूँ, फिर आईसी से कनेक्टर के बीच क्या कॉम्पोनेंट लगा हुआ है वो मैं बता देता हूँ। लास्ट में इसका डायरेक्ट सोल्यूशन बताऊंगा कि इसमें आप क्या क्या चीजें कर सकते हो जिससे आपका हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले हमें इस आईसी पे, जैसा कि मैं आपको हर एक वीडियो में और ऐसे ही मैंने एक अलग वीडियो डाली थी, इससे पहले वीडियो डाला था Redmi Note six display graphics के ऊपर सारा फुल एक्सप्लेन किया हुआ है गाइस। तो चलिए सबसे पहले हमें इस आईसी पे क्या चेक करना है, इस आईसी के पास आपको यहाँ पे चार वोल्ट देखना है। इसके जो कॉम्पोनेंट यहाँ पे आपको पैलर में आपको एक कैपेसिटर मिल जाएगा या डायोड भी मिल सकता है, ये मैं सारा आपको बताने वाला हूँ दूसरे अपने नेक्स्ट पेज में ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चार वोल्ट। सबसे पहले इस आईसी के आसपास आपको चार वोल्ट चेक करना है, जो कि इसका इनपुट वोल्टेज होता है, जो कि वी एस बाई पर ये आपका बीपीएच वोल्टेज होगा, जो इस आईसी को एक चार वोल्ट चाहिए। जब आपको लग रहा है कि यहाँ पे चार वोल्ट आ रहा है, तब आपको दूसरा क्या चेक करना है गाइस, सेकंड आपको चेक करना है कि ई एन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये ई एन जो होता है ये आपका ये सी पी यू से आता है, तो यहाँ पे आपको ई एन चेक करना है वन पॉइंट एट वोल्टेज हमारा बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर ये दोनों बन रहे हैं, अगर आपका चार वोल्ट नहीं बन रहा है गाइस, तो आप कहीं से बी बैट या बी, बी, बीपीएस से आप यहाँ पे चार वोल्ट दे सकते हैं सी टू पे। अगर यहाँ पे सी वन पे आपका नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने पूरा डिटेल के साथ लिखा हुआ है, सी वन सी टू सब कुछ एक्सप्लेन के साथ लिखा हुआ है। अगर सी वन पे आपका वन पॉइंट एट वोल्टेज नहीं आ रहा है गाइस, तो आप यहाँ पे भी वन पॉइंट एट वोल्टेज दे सकते हैं। ये आपको फर्स्ट और सेकंड चेक करना है। फर्स्ट तो आपने इसकी टिप्स के कनेक्टर की कंडीशन देख लिया। दूसरा, जब हम आईसी पे जाते हैं सबसे पहले उसका चार वोल्ट चेक करना है, फिर उसका वन पॉइंट एट चेक करना है। अगर ये हमारी नो बॉल की आईसी सही हुई, अगर हमारी ये नो बॉल की आईसी सही हुई गाइस, तब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखना है कि हमारी ये आईसी आउटपुट निकाल रही है कि नहीं। ये आउटपुट में क्या क्या कंपोनेंट लगे रहते हैं ये सारा मैं अभी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सी थ्री से आपका आउटपुट निकलेगा, तो ये जो आउटपुट की लाइन है ये हमारा एलईडी एनोड की लाइन है, प्लस की लाइन है, तो इसे हमें क्या बेसिकली चेक करना है वो सारा चीज़ मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा आपको गाइज कि क्या क्या कंपोनेंट लगा हुआ है। तो बेसिकली जब ये हमारी आईसी सही होगी और हमारे जो बीच के कंपोनेंट हैं, क्या क्या कंपोनेंट होता है, मैं वो सारा चीज़ अभी बताऊंगा आपको। ये कंपोनेंट अगर सही होगा तो हमारा आउटपुट निकाल देगा गाइज। अगर ये आईसी अपना आउटपुट निकाल रही है, इसमें स्विचिंग की लाइन, एस डब्ल्यू की लाइन, सारी लाइन इसी में इनबिल्ड होती है, तो अगर ये हमारी आईसी सही है तो ये अपना आउटपुट निकालेगी, अगर आपकी आईसी सही नहीं है तो आउटपुट नहीं निकालेगा बेसिकली। तो क्या-क्या करना है वो मैं लास्ट बताऊंगा, अभी मैं आपको पूरा सप्लाई का नॉलेज दे रहा हूँ गाइज यहाँ पे। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। और जो हमारी बी वन की लाइन है ये हमारी पी एम डब्ल्यू की लाइन है, जो कि बेसिकली मैं इसको बताऊँ ये हमारी सी ए बी सी की लाइन होती है। उसके बाद ए वन और ए थ्री ये हमारी लाइन है, कैथोड टू और कैथोड वन की लाइन है। बी वन हमारी पी एम डब्ल्यू की लाइन है जो कि सी ए बी सी की लाइन है। गाइस ये जो मैंने बनाया है सिंपल तरीके से, कोई डायग्राम नहीं खोला है, क्योंकि मैं डायग्राम खोलूंगा तो आप कंफ्यूज होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, इसलिए मैंने जितना हो सकता है उतना प्रैक्टिकल तरीके से यहाँ पे अपने खुद से ये डायग्राम मैंने बनाया हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको समझाने के लिए गाइस। तो क्या क्या चीज़ चेक करना है आपको यहाँ पे पता चल गया होगा और सारा कुछ अब नहीं है। अब मैं चलता हूँ कि एनोड की लाइन में, कैथोड की लाइन में और पीएमडब्ल्यू की लाइन में और यहाँ पे ईएन में और यहाँ पे वीएस वाईएस में क्या लगा हुआ है, फुल डिटेल के साथ मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे इसका हार्डवेयर सोल्यूशन खोल लेता हूँ गाइस। तो जैसा कि मैंने अपने वहाँ पे बताया था पीडीएफ में कि सबसे पहले आपको कनेक्टर की कंडीशन चेक करनी है, वन, थ्री, फोर और सेवन नंबर की पिन, ये हमारी लाइट सेक्शन के हैं। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले आपको टीपी मिल जाता है कि अगर यहाँ पे कनेक्टर हमारा उखड़ जाए तो आप इस टीपी से यहाँ जंपर मार सकते हैं। उसके बाद हम पहले एक लाइन को लेकर चलते हैं, एलईडी प्लस मतलब एनोड की लाइन। यहाँ पे कोई भी कॉम्पोनेंट नहीं लगा है, यहाँ भी कोई कॉम्पोनेंट नहीं लगा है, यहाँ भी कोई कॉम्पोनेंट नहीं लगा हुआ है गाइस। और ये सीधा और सीधा ये जा रहा है, आप देखिए ये हमारी लगी हुई है जो कि मैंने आपको दिखाया था, नौ बॉल की आईसी है यहाँ पे चार्जिंग, हमारी यहाँ पे लाइट आईसी है, नौ बॉल की लाइट आईसी। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कि मैंने आपको पूरा यहाँ पे डायग्राम के थ्रू समझाया था, ए वन और यहाँ पे सारा कुछ, यहाँ पे बी वन और यहाँ पे सी वन, तो ये सारा कुछ हमने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है गाइस। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एनोड की बात करते हैं। तो एनोड में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा और क्या-क्या चीज़ मेजर आप कर सकते हैं। तो सीरीज में अगर बात करें तो आपको यहाँ पे कॉयल मिल जाएगा, फिर पैरेलल में आपको मिल जाएगा फ्रेंड यहाँ पे कैपेसिटर, फिर उसके बाद आपको सीरीज में मिल जाएगा एक आपका डायोड मिल जाएगा गाइस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सीरीज में एक आपको डायोड मिल जाएगा, फिर ये बूस्ट कॉयल से होते हुए आपका सीधा चला जाएगा गाइस यहाँ पे सी वन जो सी थ्री में चला जाएगा इस, ये सी थ्री में आपका चला जाएगा। तो सी थ्री से ये हमारा आउटपुट हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं डायोड के थ्रू, डायोड के थ्रू, और यहाँ पे डायोड और यहाँ पे कैपेसिटर, ये पचास वोल्ट का कैपेसिटर होता है बेसिकली मैं आपको बता दूं। और यहाँ पे हमारा कॉयल, अगर ये लाइन ब्रेक हो जाएगी तो हो सकता है इस कॉयल को आप चेक कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ से और एक नंबर के बीच में आपकी इस कॉयल से इस कॉयल से और यहाँ पे एक नंबर पिन पे अगर कंटिन्यूटी ना आए गाइस तो आप वहां से उठा करके जंपर मार सकते हैं। मतलब गाइस इस कॉयल से आप इस एक नंबर पिन पे जंपर मार सकते हैं अगर आपकी सप्लाई ब्रेक हो जाती है तो। उसके बाद मैं आपको बात करूं <coughs> इस आईसी की इनपुट की, तो इस आईसी की इनपुट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉयल का दूसरा सिरा भी इससे जुड़ा होता है सारी चीजें। उसके साथ पैरेलल में और सीरीज में भी देख सकते हैं कॉइल लगा हुआ है। अगर यहाँ पे हमारा चार वोल्ट नहीं आ रहा है तो इस कॉइल पे भी आप चेक कर सकते हैं, ये कॉइल भी ओपन हो जाने के कारण हमारा यहाँ पे चार वोल्ट नहीं आएगा। उसके बाद ये चार वोल्ट आता कहाँ से है, तो ये डीसी से डीसी बीपीएच से आएगा। उसके साथ एक कैपेसिटर और यहाँ के आप देख सकते हैं एक फ्यूज रजिस्ट, फ्यूज रजिस्टर लगा हुआ है सीरीज में। अगर ये भी ओपन हो जाएगा तो भी हमारा यहाँ पे चार वोल्ट इस आईसी को नहीं मिलेगा गाइस। उसके बाद हम देखेंगे तो यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है और एक बूस्ट कॉइल के द्वारा, और यहाँ पे देख सकते हैं बीक्यू आईसी लगी हुई है गाइस। तो बीक्यू से ये हमारा बीपीएच यहाँ पे चार वोल्ट इसको मिल रहा है। इस आईसी को बीक्यू से यहाँ पे आपको चार वोल्ट इनपुट वोल्टेज मिल रहा है गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो सारी चीजें। मैं यहाँ पे फुल एक्सप्लेन और भी यहाँ पे करूंगा सारी चीजें। उसके बाद ये तो जो लाइन हमारी देख रहे हैं गाइज, ये हमारी कैथोड की लाइन है, कैथोड वन और कैथोड टू। ये देख सकते हैं हमारी कैथोड वन और कैथोड टू की लाइन है। उसके बीच में यहाँ पे दो टीपी यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको गाइज। उसके बाद आप अगर जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे फिर कैथोड की लाइन में क्या क्या लगा हुआ है, सारी चीजें मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी कैथोड की लाइन है, तो कैथोड के भी लाइन में गाइज कुछ भी नहीं लगा हुआ, डायरेक्ट ये हमारी लाइट आईसी से आ रहा है। तो यहाँ पे दो टीपी दिखाई दे रहा है आपको, दो टीपी के कारण यहाँ पे टिप्स पे जा रहा है। फिर ये हमारी सी ए बी सी की लाइन है, जो कि हमारे पी एम डब्ल्यू, जो कि मैंने आपको बताया था L C D C A B C, जो कि मैंने यहाँ पे दिखाया था आपको पी एम डब्ल्यू, यही हमारी सी ए बी सी की लाइन है बेसिकली। तो देख सकते हैं इसके बीच में क्या क्या कॉम्पोनेंट लगा हुआ है, मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे कोई भी कॉम्पोनेंट नहीं लगा है गाइस, यहाँ पे भी कोई कॉम्पोनेंट नहीं लगा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सीरीज में एक कॉम्पोनेंट लगा हुआ है, ये रजिस्टर सीरीज में एक रजिस्टर लगा हुआ है, एक टीपी है, फिर ये सीधा और सीधा आईसी में जा रहा है गाइस। तो बेसिकली ये सारी सप्लाई, अगर आप इस वीडियो को एंडलेस देखेंगे तो आपको सारे सोल्यूशंस पता चल जाएंगे। अगर आपकी सप्लाई ब्रेक है, अगर आपकी कैथोड की ब्रेक है तो ये कॉइल ब्रेक हो सकता है और हमारा बूस्ट कॉइल ब्रेक हो सकता है। अब हम चलिए फाइनली अब आप चलते हैं गाइस, जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, आपको हमने यहाँ पे जो सोल्यूशंस बताए आपको यहाँ पे, ये जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस। तो अब मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि डायरेक्ट सोल्यूशन क्या कर सकते हैं गाइस। तो डायरेक्ट सोल्यूशन क्या है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। डायरेक्ट सोल्यूशन आपको क्या करना है, अगर आपके पास कभी भी ये नाइन ए और नाइन सी अगर लाइट सेक्शन से प्रॉब्लम आता है तो सबसे पहले आप कनेक्टर की कंडीशन देखिए। अगर कनेक्टर हमारा ओपन हो जाएगा तो आप ये कॉयल और यहाँ पे इस कॉयल को देख सकते हैं। अगर ये कॉयल ओपन हो जाएगा तो हमारी ट्रैक ओपन हो जाएगी गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि सीरीज में लगा हुआ है। और दूसरा सोल्यूशन है, सबसे पहले आपने इसकी कंडीशन देख ली, अगर हमारा ट्रैक सही है तो हमारी जाहिर सी बात है सर्किट में प्रॉब्लम है। तो सर्किट में अगर आपको आईसी से पहले सबसे पहले आपको तीन चीजें चेंज करनी है, एक अपना बूस्ट कॉयल, एक अपना डायोड और एक अपना कैपेसिटर। तो गाइज आपको हमें हंड्रेड परसेंट ये सोल्यूशन दे रहा हूँ, आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट सोल्यूशन हो जाएगा। तो ये तीन कॉम्पोनेंट। सेकंड में आपको पहले आपने इसकी कंडीशन चेक कर ली, उसके बाद आपको बूस्ट कॉयल और ये डायोड और ये कैपेसिटर को आपको चेंज करना है। उसके बाद अगर आपका आउटपुट नहीं निकल रहा है तो ये तीन चीज़ों को आपको चेंज करना है। तीन चीज़ें चेंज करने के बाद भी अगर नहीं होता है तो लास्ट में गाइस आपको ये नो बॉल की आईसी, आपको लाइट आईसी को चेंज करना है गाइस। उसके अकॉर्डिंग मैंने पहले ही बता दिया चार वोल्ट वन पॉइंट एट आपका आना चाहिए।
1.8 आपका यहाँ पे सी वन पे आएगा, जैसा कि मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। अगर इस वीडियो से आप एक भी फ़ोन बना सकते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा गाइस कि वीडियो आपको कैसा लगा है। ये मैंने और भी ऐसे मैं काफ़ी वीडियो एंडलेस सोल्यूशन लेकर के आता रहूँगा आपके लिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को दबाएंगे, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपको गाइस मिलते रहेंगे। आई होप मैंने आपको समझाने की काफ़ी कोशिश की है यहाँ पे फुल सप्लाई के बारे में, चार्जिंग आईसी के, लाइट आईसी के बारे में, कहाँ से आ रही है, क्या ईएन हो रहा है, कहाँ से ईएन आ रहा है आपका, ईएन सीपीयू से आता है आपका, सारा चीज़ मैंने यहाँ पे आपको मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले मैंने फिर से एक छोटा सा हाईलाइट, आपको कनेक्टर चेक करना है। कनेक्टर में ये देखना है कि हमारी ट्रैक सही है कि नहीं। ट्रैक मीन्स आपको मैंने रीडिंग यहाँ पे नोट करा दी है गाइज। उसके बाद ट्रैक सही होने के बाद आपको आईसी के पास जाना है। आईसी चेंज ना करके सबसे पहले ये तीन कंपोनेंट को आपको चेक करना है, 50 वोल्ट का कैपेसिटर और ये सीरीज का डायोड और यहाँ पे ये बूस्ट कॉइल। और ये होना चाहिए गाइस आपके लाइट सेक्शन से ही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कहीं से भी कैपेसिटर और डायोड और बूस्ट कॉइल को उठा करके आप चेंज कर देंगे गाइस। तो बेसिकली ये आपको मैंने जो जानकारी दी है, एंडलेस सोल्यूशन दिया है गाइस, स्टेप बाय स्टेप आप क्या चीज कर सकते हो, सारी चीजें मैंने यहाँ पे एंडलेस डाला हुआ है। तो आई होप अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट। और ऐसे ही आपको और वीडियो चाहिए, सारे मॉडल के प्रॉपर चाहिए तो कमेंट करके आप बताते जाइएगा, मैं सीरीज वाइज आपके सारे वीडियोस को डालूंगा गाइस। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ही ना मिले। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.